Hello dear students, Mission Bunyad Hindi Level 2 की कहानियों में, आज हम कहानी नमबर 22 आलो के बारे में जानेंगे देखे, सबसे पहले इसके हम माइंड बैपिंग करते हैं तो Mind Mapping क्या होती बीटा, कि आपको किसी चीश का नाम सुनती ही, आपके Mind में क्या क्या उसके बारे में ख्याला आते हैं क्या क्या विचार आते हैं आपके उसकी कितनी knowledge है और आप उसका कैसा एक नक्षा Mind में सेट कर लेते हैं तो जैसे ये आलू है मैं पस तो क्या-क्या बाते हमें पता है कि इसे सबजियों का राजा कहते हैं, कम कीमत पर मिल जाता है, असानी से सब जगे मिल जाता है, है न, उपलप्त होता है, सब जगे, और इसके बारे में आप पता है, जमीन के अंदर होता है, सबी सबजियों के सा मिला कर खाया जा सकता है और इसके कम्प्लीट आप अपने आप करेंगे और इसके बारे में आप इससे भी पहुत जादा जानते हैं और आगे भी अब हम इस कहानी में सीखेंगे तो इस तरीके से आप अपने माइंड में कम्प्लीट करेंगे अब हम कहानी पढ़ते हैं आलू आलू, कुन्बा पालू, मूटा आलू, पिलपिला आलू, मूटा कचालू, पिकनिक पर सभी बच्चे मस्ती में अपनी तुक बिड़ा रहे थे जहां भी कोई नया या डिफिकल्ट वर्ड आएगा, आप उसे नोट करेंगे और उसका मीनिंग समझेंगे उन्होंने आलू के चिप्स का पैकेट महिश सर की तरफ बढ़ाया, लेजे सर, आलू की कहानी सुनोगे? सर ने चिप्स लेते हुए पूछा जी सर, सभी बच्चे चिल लाए, आलू दुनिया के हर कौने में खाया जाता है इसकी खेती आज से लगभक 8000 साल पहले शुरू हुई थी दक्षिन अम्रिका में पेरू बोलेविया की सीमा पर टिटी काका जील है वही सबसे पहले आलू बोया गया वहां की इंका सभ्यता में इसे मामा जाता यानी विकास की मा कहते थी 1532 में इस्पेनी विपारी इसे इस्पेल ले गए वहां से आलू यूरोप और फिर पूरे दुनिया भर में पहुँचा सबसे ज़्यादा आलू की पैदावार चीन, डूस और भारत में होती है भारत में आलू उत्तरपदेश, बिहार और उडिसा में अधिक होता है सर ने आलू की बारे में विस्तार से पताया क्या चका चक नाम है, कहकर बच्चे खिलकिला कर हस पड़ी आलू का पौदा जमीन के उपर होता है पर इसका जो भाग हम खाते हैं, वह जमीन के अंत से खोद कर निकाला जाता है एक पौदे में बीस आलू तक निकल आते हैं कहते हैं अधिक आलू खाने से मोटापा आता है लेकिन ऐसी बात नहीं है मोटापा इसे तेरी में तलने के कारण होता है उपला और भुना आलू खाने से नहीं देखिए हम भी अभी तक यही सुचते हैं कि ज़्यादा आलू खाएंगे तो ज़्यादा मोटापा आता है पर उसका क्या लॉचिक है बिटा कि अगर हम उसे उपाल के और भून के खाते हैं तब इसका मोटापा से कोई रिलेशन नहीं होता इसे हम जब गी में तल के तेल में तल के पकोड़ी बनाके हैं तब खाते हैं तब वो जेच हमें नुकसान देती है आलू में बहुत सारे गुड़ हैं आलू में 80% पानी और पेस प्रतिशत सूखा भाग होता है सूखे भाग में 60-80% तक स्टार्च होता है जो की हमारे शरीर को ताकत देता है वसावा चिकनाई नाक के बराबर और प्रोटीन दाल के बराबर होता है आलू के चिलके समित खाने से विटामिन C मिलता है सर ने आलू के बारे में और भी जानकरी थी आलू तो बड़ी काम की चीज है बच्चे बोले हाँ आलू असानी से मिलने वाली काम कीमत की सबची है सर ने आलू के बारे में कुछ और मज़ेदार जानकरी थी हमारे लिए तो समोसे से बर्गर तक चिप से फ्रेंच प्राइस तक आलो जैसा कोई नहीं बच्चे हस पढ़े तो हम भी सब आलो से बहुत फैमिली रहें बिटा आलो सब का फेवरेट होता है सबजियों का राजा हम उसे कहते हैं क्योंकि एक तो उसकी प्रेंच शिप सभी सबजियों के साथ है ना जिसके साथ भी उसे डाल दो उसका टेस्ट और बढ़ जाता है अब हम इसके उपर बेस बिटा कोशन सॉल्ट करेंगे प्रशन वान आलो को इंका सब्यता में क्या कहा जाता था तो अभी हमने सीखा आलो को इंका सब्यता में मामा जाता यानि विकास की मा कहा जाता था दूसरा कोशन आलो की खेती सबसे पहले कहा और कब शुरू ही तो आलो की खेती सबसे पहले दक्षिन अमरिका में पेरू बोलीविया की सीमा पर टिटिका का जील है जहां पर लगबग 8000 साल पहले आलू को सबसे पहले बोया गया था प्रशन नम्बा तीन इस पार्ट में आलू की किसके स्विशेश्टा के पारे में बताया गया है तो बहुत सी बाते हमने सीखी है आलू में 80 प्रतिशत पानी है 20 प्रतिशत सूखा भाग होता है सूखे भाग में 60-80 प्रतिशत तक स्टार्च होता है जो कि हमारे शेरीर को ताकत देता है इसमें वसा चिकनाई ना के बराबर और पूट्रोटीन ताल के बराबर होता है आलू को चिलके सम्यत काने पर विटामिन C प्राप्त होता है प्रशन चार आलू की पैदवार सबसे ज़्यादा किन देशों में होती है तो सबसे ज़्यादा चीन, डूस और भारत में होती है इस पार्ट से आपको जो जानकरिया मिली है उन्हें क्रमानुसार लिखिए तो हमें बहुत सी बाते इस पार्ट से पता चलिए बिटा सबसे पहले आलू असानी से मिलने वाली सबची है आलू कम कीमत की सबची है आलू का प्रयोग अधिकता सबची अबनाने में किया जाता है आलू हमारे शरीर को ताकत देता है आलू को छिलके सहीत खाने से विटामिन C प्राप्त होता है आप भी इसके साथ और बाते नोट करेंगे जो कि हमने इस पार्ट में सीखी है आलू में 80% भाग तराल और 20% सुखा भाग होता है जैसे हमने अभी पिछले कोशन में देखा और आलू सबसे पहले कहां और कितने साल उगाया था वो भी हम इसमें लिख सकते हैं तो keep on learning बेटा, stay blessed